Hi everyone, welcome back to my channel. मैं अपने kitchen cabinet को organize करने जा रही थी तो सोचा क्यों ना आप सभी के साथ में अपना कुछ experience share करूँ और साथ में ही आपके भी कुछ ideas और ओपिनियन मैं जान सकूँ ताकि मुझे भी कुछ हेल्प मिल सके अपनी kitchen cabinet को organize करने में। तो आज का video इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ इंस्पायरिंग भी होने जा रहा है, तो बने रहिएगा video के एंड तक। अगर मेरा ये video पसंद आए ना तो प्लीज़ लाइक, share और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलेगा और नए हैं तो Subscribe ज़रूर kijiega इस channel को। तो मैंने अपने kitchen को organize करने के लिए ये कुछ कंटेनर्स मंगाए हैं जो ब्यूटीफुल होने के साथ साथ मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं और इसकी क्वालिटी, इसका साइज़ और ये जो इसकी लिड है ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, ट्रांसपेरेंट भी है बट नॉन ट्रांसपेरेंट भी है। तो अभी मैंने जो अपने kitchen में कंटेनर्स रखे हुए हैं ये मेरी शादी के कंटेनर्स हैं और प्लास्टिक के कंटेनर्स हैं। तो इन सभी को रिमूव करके डीक्लटर करके मुझे अब नई चीज़ें यहाँ पे ऐड करनी है क्योंकि अभी मेरा नया kitchen बना है। तो धीरे धीरे करके अब मैं अपनी kitchen को organize कर रही हूँ। तो अभी मेरे पास ना कुछ ये कंटेनर्स हैं जो एक डेढ़ साल से मैं लगभग यूज़ कर रही हूँ और मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे। इनके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगी कि कैसे हैं ये कंटेनर्स। और काउंटर के नीचे वाला एरिया है, इसमें भी जो कंटेनर्स देख रहे हैं वो सब शादी के हैं। उस टाइम पे ना इतना ज़्यादा आइडिया नहीं रहता था, बस अपने पॉकेट को देख के जो सुंदर लगा, टिकाऊ लगा, बस वही ले लिया, वही kitchen में रख लिया। फ्रेंड्स, जब भी मैं अपने kitchen cabinet को साफ़ करती हूँ ना तो रात के वक्त करती हूँ, जिस दिन मुझे खाना नहीं बनाना होता तो उस दिन कैबिनेट की बहुत अच्छे से सफाई हो जाती है। और सफाई करने के लिए मैं एक बार इसमें बेगोने स्प्रे वगैरह छिड़क देती हूँ ताकि ना जो भी छोटे छोटे कॉकरोचेस वगैरह हो जाते हैं वो सब हट जाएं। तो सुबह जल्दी उठ के मैं अगले दिन फिर अच्छे से साफ़ करके सारा organize करती हूँ। तो इस तरह से मेरा काम करने का तरीका है, वो मैं आपके साथ में share कर रही हूँ। और जो भी ये जो जार्स हैं, कंटेनर्स हैं, इनमें जो भी सामान था लेफ्ट ओवर जो भी सामान था ना, सारा का सारा एक बार मैं चेक कर रही हूँ क्योंकि मैंने कई बार ऑब्ज़र्व किया है कि कुछ जो मसाले होते हैं, स्पाइसेस होते हैं, उनमें आ, कीड़े लग जाते हैं बहुत जल्दी। क्योंकि आज मैं रीऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ अपने kitchen को तो आ, मैं इनको सारा सामान एक बार चेक कर लूँगी, देख लूँगी और उसके बाद में ये जो glasscontainers हैं उनको वॉश करके सुखा के अच्छे से तब मैं रखूँगी सारा सामान कि मुझे किस में अब क्या रखना है। तो glasscontainers की मुझे सबसे ज़्यादा ख़ास बात लगती है कि आप जितनी बार वॉश करोगे ना उतनी बार ये बिल्कुल नए जैसे हो जाते हैं एज़ कंपेयर टू प्लास्टिक के। प्लास्टिक के जार्स जो हैं कुछ टाइम बाद एकदम फेड फेड से लगने लगते हैं। तो मुझे ये ग्लास जार सबसे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और मेरे पास इस तरह का भी दो ग्लास का दो ग्लास जार का सेट है। आजकल इस तरह के लॉक सिस्टम जो है बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, तो ये ग्लास जार भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। स्क्वायर शेप का है और इसके जो लिड है, लिड पे चारों तरफ या तो सिलिकॉन की रबड़ दी होती है, सील दी होती है, या इस तरह की रबड़ दी होती है जिससे ना इसमें एयर टाइट रहता है तो कोई भी सामान ख़राब नहीं होता। तो ये वाले कुकीज़ वगैरह रखने के लिए, लड्डू हैं, बिस्किट्स हैं, वो रखने के लिए बहुत अच्छे से काम आते हैं। तो इनको जनरली मैं अपने डाइनिंग टेबल पे या ऐसे प्लेस पे रखती हूँ जहाँ पे सामने दिखता रहे और इजीली वो चीज़ें यूज़ में आ जाएँ, खाने में आ जाएँ। तो ये कंटेनर्स भी मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। और ये वाले जो कंटेनर्स हैं प्लास्टिक के, जो शादी वाले हैं, अब तो पूरी तरह से इसको हटाना है मुझे अपने किचन से, केवल बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक ही यूज़ करना है मुझे, अगर करना भी है तो। तो मुझे उनके मुकाबले में ये वाले कंटेनर्स ना ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि ये सी थ्रू होते हैं, इसमें जो भी सामान रखो सारा दिखता रहता है और पता चलता रहता है कि कितना सामान है, कौन सा ख़त्म हो गया है, कौन सा मंगाना है, किसी सामान में कोई कीड़े वगैरह तो नहीं लग गए। और इसका जो ये जो लिड है ना, लिड पे भी चारों तरफ एक सिलिकॉन की रबड़ दी होती है दी होती है जो इसको एयर टाइट बनाती है, तो इसमें कोई भी सामान रखो तो ख़राब नहीं होता। तो इसलिए मुझे ये ग्लास जार ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इनका साइज़, ये वाला जो साइज़ है ना, ये मुझे परफेक्ट लगा। आप अपने हिसाब से बताइएगा कि किचन में किस तरह के कंटेनर्स रखने चाहिए, क्योंकि मुझे अभी और भी ज़्यादा ऑर्गेनाइज़ करना है किचन को, मुझे और बहुत सारा कंटेनर्स ख़रीदने हैं। तो मुझे बताइएगा कि कौन से कंटेनर्स ज़्यादा अच्छे रहते हैं। और कुछ ही मेरे पास इस तरह के कंटेनर्स हैं, ये छोटे साइज़ के हैं, तो इसका वुडन लिड है, ये मैंने एक डेढ़ साल से यूज़ कर रही हूँ। इसमें भी सिलिकॉन रबड़ दी हुई है। और जो अपनी किचन में ना बहुत सारा ऐसा सामान होता है जो कम क्वांटिटी में यूज़ में आता है, तो उनको रखने के लिए बहुत अच्छे हैं। अगर आपका ओपन शेल्फ है, आप रखना चाहते हो, तो इस तरह के जो जार्स हैं ना मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और मुझे ये लगता है फ्रेंड्स कि किचन में छोटे बड़े हर साइज़ के कंटेनर्स होने चाहिए, क्योंकि ना किचन में बहुत सारा ऐसा सामान होता है जो कम क्वांटिटी में यूज़ आता है, कुछ ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ आता है, तो उसके अकॉर्डिंग आई थिंक के छोटे बड़े हर साइज़ के जार होने चाहिए। और ये लास्ट बचा है तो इसको तो बिल्कुल ही फेंकना है, मुझे हटाना है। तो मैंने अपने सारे कंटेनर्स को अच्छे से फिल कर दिया है। मैंने ना एक चीज़ और देखी, जो पतले कांच वाले जो लंबे जार होते हैं, इसको साफ़ करने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। और अगर इसके अंदर कोई सामान फिल कर रहे हैं ना, पूरा आपने भर दिया तो डर लगता है, अगर आपने हल्के से भी झटके से रखा ना तो टूटने का डर लगता है। उसके कंपैरिजन में मुझे ये वाले जार ना ज़्यादा अच्छे लगे, क्योंकि इसमें अगर कोई भी सामान रखोगे, सबसे पहली बात तो इसको साफ़ करने में बहुत इजी रहता है। दूसरी बात, मोटा कांच है तो कोई भी सामान आराम से आ जाएगा, रख भी दिया हल्के ज़्यादा मतलब थोड़ा झटके से तो ये टूटेगा भी नहीं। तो अब बारी आती है किचन को ऑर्गेनाइज़ करने की। तो मैंने अब आ, सारी जितने भी कंटेनर्स थे ना उनको फिलअप कर दिया है और इनको कुछ इस तरीके से अरेंज कर रही हूँ।
पहले कुछ इस कैबिनेट की हालत कुछ इस टाइप से थी और अब ऑर्गेनाइज होने के बाद में ये कुछ इस तरीके का लग रहा है जो कि मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज हो गया, सारा सामान आ गया। और ये जो छोटे कंटेनर्स देख रहे हैं, इसमें मैंने जो कम क्वांटिटी में यूज़ आते हैं, रेगुलर यूज़ आते हैं ना मसाले, वो रखे, जैसे राई है, अजवाइन है, बेकिंग सोडा है, मेथी दाना है। और इसके जस्ट पीछे वाली रो में मैंने अपने खड़े मसाले होते हैं वो सब रखे और इसमें घी तेल निकाल के रखा है ताकि छोटी बर्नी में इसमें से उसमें निकालना ज़्यादा इजी रहे, बजाय वो बड़े कंटेनर्स को उठाओ फिर निकालो। तो कुछ इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया है। जो ऊपर वाला शेल्फ़ है उसमें मैंने ये वाले कंटेनर्स रखे जिसमें बेसिक मसाले सारे रखे हैं। तो इससे मुझे ये फ़ायदा होगा कि मुझे एक तो सामने दिखते रहेंगे कि कौन सा मसाला ख़त्म हो गया, कौन सा अब मुझे मंगाना है, कौन सा फिलअप करना है। तो ये कंटेनर्स मुझे बहुत अच्छे लगे और इसमें ना जो क्वांटिटी आ गई ना काफ़ी अच्छे से आ गई। और यहीं पे मैंने अपने DIY containers भी रखे जो कि स्टील के हैं। तो ये वाला जो कैबिनेट है ना, ये मेरे किचन हॉब के जस्ट राइट हैंड साइड पे ऊपर की तरफ है। उनको मैंने यहाँ पे इसलिए रखा है ताकि यहाँ से इजीली एक्सेस कर सकूँ कोई भी मसाला और सारे मसाले आराम से यूज़ में। और किचन हॉब के जस्ट नीचे की तरफ मैंने ये वाले कंटेनर्स रखे हैं जिन तो जो दालें पल्सेस वगैरह होती हैं वो इन कंटेनर्स में मैंने अभी रखी हैं, क्योंकि दाल वगैरह जो होती हैं एक डेढ़ किलो या दो किलो के जनरली हम लोग अच्छे से क्वांटिटी में रखते हैं। तो इस तरह के जो जार्स होते हैं ऊपर कैबिनेट से उठाने में दिक्कत आती है, अगर यहाँ से मैं उठाती हूँ तो वो मुझे इजी रहता है। और सबसे बड़ी बात, कई बार ऐसा हुआ है कि ऊपर से जब मैं उठाती थी भारी डिब्बा होने की वजह से वो गिर जाता था, तो मुझे तो मैंने इसलिए ये वाला पार्ट सेक्शन उसके लिए चु दालों के लिए चुना। और ये मेरा एक ओपन शेल्फ़ है जहाँ पर मैंने ये वाले जो वुडन लिड वाले जार हैं वो रखे हैं, जो कि इनमें वो सामान मैंने सारा रखा है जो मुझे डेली लेना होता है और सामने रहते हैं तो मुझे दिखता रहता है। अदरवाइज़ अगर कैबिनेट में कहीं अंदर रख दूँ तो मुझे दिखता नहीं है और मैं भूल जाती हूँ लेना, तो इसलिए मैंने इनको सामने रखा। और छोटे छोटे प्यारे प्यारे कंटेनर्स हैं ना, तो वो दिखने में भी ज़रा सुंदर लग रहे हैं। तो ओपन शेल्फ़ के लिए आई थिंक इस तरह के कंटेनर्स बहुत अच्छे रहते हैं। इसके जस्ट ऊपर वाला जो सेक्शन है ना, मैंने नाश्ते वगैरह के लिए, ब्रेकफास्ट के लिए सारे आइटम्स रखे हैं। ये मैं आपको बताना चाह रही थी, मैंने रियलाइज़ करा है जो लंबे वाले जार्स होते हैं ना, अगर आगे रखते हैं इनको फिल करके तो पीछे कुछ नहीं रख सकते, ना कोई सामान निकाल सकते। अगर पीछे रखते हैं तो पीछे से इनको निकालने में दिक्कत होती है। इसलिए इस साइज़ के जो वन के जी वाले जो जार होते हैं ना, वो मुझे थोड़े कम जचे। ऊपर वाले सेक्शन में मैंने कुछ ड्राई चीज़ें रखी हैं, गोलगप्पे वगैरह हैं, कुछ इस तरह की चीज़ें। और यहीं पे मैंने अपना कैलेंडर भी लगाया हुआ है। अब मेरी kitchen cabinet अच्छे से ऑर्गेनाइज हो गई है, जिसका फाइनल लुक कुछ इस तरीके से है। आपको आज के वीडियो में क्या अच्छा लगा और आपके अगर कोई सजेशंस हो ideas हों तो मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मैसेज करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उसको इम्प्लीमेंट कर सकूं और और बेटर तरीके से अपने किचन को ऑर्गेनाइज़ कर सकूं। सो, ये था आज का वीडियो। आई होप आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा इस चैनल को।